आप सभी कक्षा आठ के छात्रों का स्वागत है। तो छात्रों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा आठवीं जो आपका विषय हिंदी है उसके 19 अक्टूबर को होने वाले बेसलाइन आकलन 2022-23 का संपूर्ण पेपर विथ संपूर्ण हल देखने वाले हैं, जिससे छात्रों पूर्णांक 50 में से 50 अंक लेके आ सको, आपके शिक्षक आपका एक भी अंक ना काट पाएँ। तो छात्रों, आप भी अपने 19 अक्टूबर को होने वाले बेसलाइन आकलन में बहुत ज़्यादा अंक अच्छे लेना चाहते हो तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो बेसलाइन आकलन 2022-23 वैसे आपका हिंदी है, पूर्णांक छात्रों 50 रहेंगे, समय आपको तीन घंटे का मिलेगा और माध्यम आपका हिंदी में रहेगा। निर्देश पढ़ सकते हो, सभी खंडों को करना, सभी खंडों के प्रश्नों के उत्तर लिखना अनिवार्य है। मतलब आपको खंड आ दिया गया है, फिर खंड बा दिया गया है, फिर खंड सा दिया गया है, इन सभी के उत्तर आपको लिखने हैं। तो देखते हैं प्रश्न विद उत्तर। तो यहाँ पर आपका छात्रों पहला प्रश्न है, जेल में रहकर लोकमान्य तिलक ने खालिस्तान ग्रंथ की रचना की। तो छात्रों आपके पहले प्रश्न का उत्तर क्या आ जाएगा, गीता भाष्य। तो यहाँ पर आपको देखो उत्तर क्या लिखना है, गीता, ता में आ की मात्रा, ठीक है, गीता और उसके बाद भाष्य, भा आधा सा और या, ठीक है, गीता भाष्य ग्रंथ की रचना की। इसके बाद दूसरा है, जिसका कोई सहारा ना हो उसे खालिस्तान कहते हैं। तो जिसका कोई सहारा ना हो उसे बेसहाय कहते हैं, ठीक है, बा में एक ही मात्रा लगानी है, सा हा में आ की मात्रा और या, बेसहाय आपका दूसरे का उत्तर हो जाएगा। सार शब्द में अनुपसर्ग लगाने से खालिस्तान शब्द बनेगा। तो आपका प्रश्न क्रमांक तीन में उत्तर क्या हो जाएगा, देखो अनु में आप सार लगाओगे तो क्या हो जाएगा, अनुसार, ठीक है, अनुसार आपका उत्तर हो जाएगा। अनु का मतलब क्या होता है, पहले लगाना, तो सार के पहले अनु लगा दो, अनुसार हो जाएगा। इसके बाद छात्रों चौथा प्रश्न है, पृथ्वी शब्द को हिंदी में खालिस्तान कहते हैं। तो आपका यहाँ पर चौथे में आ जाएगा, पृथ्वी का मतलब क्या होता है, पृथ्वी, ठीक है, पृथ्वी कहते हैं, पृथ्वी शब्द को हिंदी में पृथ्वी कहते हैं। इसके बाद पांचवा प्रश्न है, वर्षा ऋतु में आप अपने चारों ओर किस प्रकार के परिवर्तन देखते हैं। तीन अंक के लिए यह प्रश्न है, तो इसका उत्तर हम आपको बता देंगे, पहले हम प्रश्न देख लेते हैं। इसके बाद प्रश्न क्रमांक छः है, आप अपने बुजुर्गों के साथ किस प्रकार व्यवहार करना पसंद करेंगे। इसके बाद सातवां है, अपने बारे में अपनी मातृभाषा में कोई पांच वाक्य लिखिए, यानी कि आपकी मातृभाषा हिंदी है तो आपको क्या करना है, मातृभाषा हिंदी में आपके बारे में पांच वाक्य लिखने हैं। जैसे आपको अच्छा क्या लगता है, आपको खेलना अच्छा लगता है, आपको पढ़ना अच्छा लगता है, आपको क्या खाना अच्छा लगता है, इस प्रकार से, है ना। फिर आठवां प्रश्न है, भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए क्या क्या उपाय किए जा सकते हैं, लिखिए। तो इसके बाद नौवां प्रश्न देखते हैं, जो कि राकेश अपनी बहन व पिता के साथ बाजार गया, उन दोनों ने बाजार से बहुत सारी खरीदारी की, फिर वे घर वापस आए। इन वाक्यों के लिए संज्ञा और सर्वनाम शब्दों को अलग-अलग करके लिखिए। तो हम देखते हैं प्रश्नों के उत्तर। पहले चौथा पांचवा प्रश्न का उत्तर देखते हैं छात्रों। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपके प्रश्न क्रमांक पाँच का उत्तर दिया गया है विधिवत। तो प्रश्न क्रमांक पाँच क्या है आपका, प्रश्न क्रमांक पाँच है छात्रों आपका, वर्षा ऋतु से आप अपने चारों ओर किस प्रकार के परिवर्तन देखेंगे, है ना? मतलब वर्षा ऋतु होगी तो क्या-क्या आपके चारों ओर होगा। तो यहाँ पर आपको उत्तर आ जाएगा, देखो ध्यान से पढ़ना ऐसे, वर्षा ऋतु में चारों ओर हरियाली रहती है, ठीक है, खेती का कार्य शुरू हो जाता है, चारों ओर पानी ही पानी होता है, मेंढक के टर्राने की आवाज़ आने लगती हैं, तालाब में बहुत पानी भर जाता है, गलियाँ भी कीचड़ हो जाती हैं, गलियाँ में कीचड़ हो जाता है। तो ये आपका हो जाएगा। इसे आप एक बार पढ़ लीजिए अच्छे से और इसे आप अपने हिसाब से अनुसार अनुसार भी लिख सकते हो कि आसपास मिट्टी जल जल भर जाता है, नदी कूले नदी कुएँ भर जाते हैं, है ना, और फसल में पानी भरने लगता है तो अच्छी फसल होती है। ये आप अपने मन से भी लिख सकते हो। इसके बाद आपका देखो पांचवा प्रश्न के बाद छठवां है, आप अपने बुजुर्गों के साथ किस किस प्रकार का व्यवहार करना पसंद करेंगे। तो यहाँ पर आपको हमेशा अच्छा व्यवहार ही करना चाहिए, है ना। तो आपको उत्तर क्या लिखना है, हम अपने बुज़ुर्गों का बहुत आदर करेंगे, उनके साथ कुछ समय बिताएंगे, उनके कार्यों में मदद करेंगे और उनके साथ अच्छा व्यवहार करेंगे, उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे। ये आपको अच्छे से याद कर लेना है और अपने हिसाब से लिख देना है सेम टू सेम, ठीक है। फिर आपका सातवां प्रश्न है, अपने बारे में अपनी मातृभाषा में कोई पांच वाक्य लिखिए। तो इसका उत्तर देखते हैं। देखो सातवें में उत्तर क्या जाएगा, बच्चे अपनी समझ से लिखें तो मतलब आपका उत्तर जो क्या आएगा, जैसे कि मान लो सबसे पहले आप लिख सकते हो मुझे खाने में, ठीक है, मुझे खाने में क्या, मुझे खाने में दाल चावल पसंद है, ये आप पहला लिख सकते हो अपनी मातृभाषा में हिंदी में। फिर दूसरा पॉइंट आप लिख दीजिएगा पहले के बाद, मुझे, मुझे क्रिकेट खेलना पसंद है या फिर मुझे फुटबॉल खेलना पसंद है, आप लिख सकते हो। तीसरा पॉइंट लिख देना पढ़ाई में कि मुझे आ, हिंदी पढ़ना पसंद है। चौथा पॉइंट लिख देना मुझे अपने बड़ों से आदर करना पसंद है, मुझे बाहर घूमना पसंद है, ये लिख दीजिएगा आप। फिर आपका देखो सातवें के बाद आठवां है, भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए क्या-क्या उपाय किए जा सकते हैं पाँच नंबर के लिए। तो सातवें का उत्तर बताते हैं आपको। यहाँ पर आप देख सकते हो भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए सबसे पहले किसी कार्य के लिए रिश्वत नहीं देनी चाहिए और ना ही रिश्वत लेनी चाहिए। रिश्वत लेने वाले व्यक्ति की पुलिस में शिकायत की जानी चाहिए। भ्रष्टाचार के विरुद्ध आवाज़ उठानी चाहिए, ये आप लिख सकते हो। मतलब कभी आप रिश्वत दो ना, किसी से रिश्वत लो ना, है ना। और हमेशा कोई यदि लेता है या कोई रिश्वत देता है तो उसके खिलाफ आप शिकायत कर सकते हैं अपने बड़े बुजुर्गों से। इसके बाद देखते हैं हम आपका जो नौवां प्रश्न है, राकेश अपनी बहन और पिता के साथ बाजार गया। तो इसमें आपको संज्ञा शब्द नाम शब्द छांटने हैं, है ना। संज्ञा मतलब व्यक्ति के नाम, सर्वनाम मतलब ता बा ना मा, है ना, ये सर्वनाम हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको उत्तर देखते हैं नौवे का।
संज्ञा राकेश हो जाएगी, उसकी बहन नमिता, घर हो जाएगा, बाजार और बहन, ये सब संज्ञा हो जाएंगे, ठीक है। नाम को संज्ञा कहते हैं, वस्तु स्थान को भी संज्ञा कहते हैं। और सर्वनाम में उन, बे, अपनी, तुम, ये सब होते हैं। तो यहाँ पर आपके कौन से आए उन वाक्यों में? बे, अपनी, उन, तो ये आपके उत्तर हो जाएंगे। फिर दसवां प्रश्न देखते हैं। दसवां प्रश्न आपका है, तीर्थ स्थल और पर्यटन स्थल से आप क्या समझते हैं, उदाहरण सहित लिखिए, है ना। तो तीर्थ स्थल मतलब जहाँ पर आप तीर्थ करने जाते हो, भगवान की पूजा करने जाते हो, श्रद्धा करने जाते हो, है ना। और पर्यटन स्थल जहाँ पर आप घूमने जाते हो, ज़रूरी नहीं कि वहाँ पर भगवान हो, जैसे कि आप किसी बगीचे में जाते हो, किसी पार्क में जाते हो, किसी म्यूज़ियम में जाते हो। तो इसका उत्तर बताते हैं आपको। यहाँ पर आप देख सकते हो तीर्थ स्थल जिन स्थानों पर देवी देवताओं के मंदिर होते हैं और समय समय पर वहाँ मेला लगता है, नवरात्रि, शिवरात्रि और होली के समय वहाँ भीड़ अधिक होती है। और पर्यटन किसे कहते हैं? किसी प्राकृतिक नदी, पहाड़ आदि स्थल जहाँ लोग घूमने जाते हैं, पर्यटन स्थल कहलाता है। अभी हम खंड बा में पहुँच चुके हैं, है ना। खंड आके हमने सारे प्रश्न देख लिए। तो खंड बा में आपका पहला प्रश्न छात्रों, देश की रक्षा कौन कौन करते हैं, इसका उत्तर बताते हैं आपको। तो देखो ग्यारहवें में उत्तर क्या आएगा आपका, सैनिक, जनता। और यहाँ पर आप देख सकते हो सैनिक, जनता, इसके बाद क्या सैनिक हो जाएगा, जनता हो जाएगा, डॉक्टर भी हमारी बीमारियों से रक्षा करते हैं, तो आप उसके लिख दीजिए सैनिक, जनता, ये आपके उत्तर हो जाएगा। अभी बार बार प्रश्न देखते हैं और उसका उत्तर भी देखते हैं। तो बड़ों को पत्र लिखते समय संबोधन में क्या लिखा जाता है, तो उत्तर देख लो। आदर सूचक शब्द आप, महोदय, सम्मानीय आदि, अभिवादन में प्रणाम, चरण स्पर्श आदि लिखा जाता है। तेरहवां प्रश्न है, परीक्षा में सफलता प्राप्त करने के लिए आप क्या-क्या तैयारी करते हैं, लिखिए, है ना। तो इसका उत्तर देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो तेरहवें उत्तर में आपको किस टाइप से लिखना है। आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है कि सर्वप्रथम पढ़ने के लिए समय निर्धारित करने हैं कि किस समय पढ़ना है हमें। फिर अपने दैनिक कार्यों के लिए समय का निर्धारण करते हैं, जैसे टीवी देखना, खेलना, घूमना, सेना, सोना, ठीक है, सोना आदि। अधिक से अधिक समय पढ़ने के लिए देते हैं। इस प्रकार से आप लिख दीजिएगा। चौदहवां है, आपकी माँ आपको किन किन कार्यों को करने से रोकती हैं और क्यों रोकती हैं, इसका उत्तर दे। तो छात्रों चौदहवां प्रश्न जो आपको उत्तर है ये आपको खुद से ही लिखना है, क्योंकि आपकी अलग अलग माएँ मतलब है ना, आपकी अलग अलग माँ होंगी तो आपको अलग अलग कार्यों को करने से रोकती होंगी। जैसे आपको कोई खेलने कूदने से, लड़ाई झगड़ा करने से, है ना, गंदी बात बोलने से, या फिर कम या फिर बाहर ना जाने के लिए, ज़्यादा बाहर जाने के लिए, ज़्यादा घूमने पर रोकती होंगी। तो आप अपने हिसाब से लिख दीजिएगा। जैसे माता हमें ज़्यादा मोबाइल चलाने से रोकती हैं, है ना। दूसरा लिख सकते हो आप, पाँच पाँच भाग के लिख दीजिएगा। दूसरा, ज़्यादा मोबाइल चलाने से, देखो क्यों भी है तो आप लिख दीजिएगा ज़्यादा मोबाइल चलाने से रोकती हैं कि ज़्यादा चला मोबाइल चलाना हमारी सेहत के लिए नुकसानदायक होता है।
दूसरा आपका हो जाएगा, हमारी माँ हमें अब बाहर का खाना खा, खाने से ज़्यादातर रोकती हैं, क्योंकि बाहर का खाना हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता, उससे खा के हम कई बार बीमार हो सकते हैं। तीसरा लिख दीजिएगा, ज़्यादा बाहर घूमने से मना करती हैं, क्योंकि ज़्यादा बाहर घूमने से उन्हें डर रहता है कि हमारे पास है नहीं है है ना, और ज़्यादा बाहर घूमने से हम पढ़ाई में कम ध्यान देते हैं। चौथा लिख सकते हैं कि गंदी बात बोलने से मना करती हैं, अपशब्द बोलने से मना करती हैं, क्योंकि इससे हमारा व्यवहार ख़राब होता है, और दूसरों से लड़ाई झगड़ा करने से रोकती हैं, ये आप लिख सकते हो, है ना। इसके बाद पंद्रह प्रश्न है आपका, आदि मानव कहाँ रहते थे और क्या खाते थे? तो उत्तर देखते हैं, आदि मानव कहाँ रहते थे और क्या खाते। तो आदि मानव जंगलों में रहते थे, या लिख सकते हो आदि मानव जंगलों में गुफाओं में रहते थे, जानवर का कच्चा मांस खाते थे, और लिख दीजिएगा फल फूल खाते थे, है ना, जानवरों का कच्चा मांस, फल फूल आदि खाते थे। अभी आपका लास्ट प्रश्न है सोलहवां, उसे देखते हैं। तो सोलह सोलहवां है, अच्छा सत्रहवां भी है आपका। सोलहवां, बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ योग करना क्यों ज़रूरी है? तो इसका उत्तर देख लेते हैं छात्रों। तो यहाँ देखो, बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ योग भी करना ज़रूरी है, क्योंकि योग करने से तन और मन दोनों स्वस्थ रहते हैं तथा एकाग्रता बढ़ती है। अभी सत्रहवां प्रश्न है आपका, आखिरी प्रश्न है, किन्हीं तीन औषधीय पौधों के नाम लिखिए। जैसे तुलसी औषधीय पौधी है, औषधीय पौधा है, है ना। तुलसी के बाद आपके और भी बहुत से पौधे हैं जो कि औषधीय होते हैं। किसी एक पेड़ के बारे में दो वाक्य लिखिए। तो इसका उत्तर देखते हैं, सत्रहवें में आपको उत्तर लिखना है, नीम, तुलसी, गिलोय, फुड़हर आदि पेड़ से हमें फूल, फल, हवा, पत्तियां, लकड़ियां, दवाइयाँ मिलती हैं। फिर आपको नीम के पेड़ का लिख देना दो वाक्य, नीम के पेड़ की पत्तियों, जड़ों और छालों से औषधियाँ बनाई जाती हैं, बीज से तेल निकाला जाता है। नीम के पेड़ की औषधियाँ पेड़ को कहा जाता है, इसके उपयोग दातुन में भी करते हैं, यह कीटनाशक है, ठीक है, मतलब ऐसे लिख सकते हो कीटनाशक है, मतलब कीटों का नाश करती है। तो छात्रों ये था आपका बेसलाइन आकलन 2022-23 से कक्षा 8 विषय हिंदी का पेपर। इसे आप छात्रों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जितने भी आपके दोस्त हैं उन सभी को वीडियो शेयर कर देना, जिससे आपके साथ साथ उनकी भी हेल्प हो। और छात्रों सारे के सारे प्रश्न तार्किक रहेंगे, यानी आपको सारे के सारे प्रश्न सोच कर करने होंगे, खुद से सोच कर, तो आप बड़ी ही आसानी से मन से लिख सकते हो, आपको पूरे अंक मिलेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक के लिए धन्यवाद।